ओम शांति। आज 10 अगस्त 2023 है। आज बाबा ने मुरली में कहा कि हमें याद की धुन लग जाए। इस याद से ही हम बाप के गले का हार बनेंगे। तो याद की धुन किसको कहा जाता है? जिसको याद की धुन है उसमें क्या लक्षण दिखाई देंगे? जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। शक्तिशाली ज्वाला स्वरूप की याद तब रहेगी जब याद का लिंक सदा जुटा रहेगा। अगर बार बार लिंक टूटता है तो उसे जोड़ने में समय लगता, मेहनत लगती और शक्तिशाली के बजाय कमज़ोर हो जाते हो। हम ब्राह्मण कई बार अब भी याद करने में मेहनत करते हैं। याद करते ही इसलिए है कि मेहनत मुक्त बना जाए। याद से ही हमारे संस्कारों में परिवर्तन आएगा, याद से ही हमें खुशी की, शक्ति की, हल्केपन की महसूसता होगी। लेकिन कई बार याद नहीं हो पाती, याद का लिंक नहीं जुट पाता, तो याद करने में ही सारी शक्ति चली जाती है, युद्ध करने में ही सारी शक्ति चली जाती है। और अगर उस क्वालिटी की याद नहीं है तो सुख की अनुभूति के बजाय कहीं ना कहीं अंदर पश्चाताप या मन भारी होने लगता है। तो जो बाबा ने आज हमें मुरली में कहा है याद की धुन, उसको आज बाबा अव्यक्त इशारों में एक्सप्लेन कर रहे हैं, शक्तिशाली याद, जिससे लिंक हमेशा जुटा रहे। जब किसी बात की धुन लग जाती है तो वो किए बिना हम पीछे नहीं हटते, हम रुकते नहीं हैं। याद का हमारा लक्ष्य है बाप समान संपूर्ण बनना, निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी बनना। तो जब तक हमने इस लक्ष्य को नहीं पाया तब तक याद की धुन लगी रहे, अर्थात याद का लिंक जुटा रहे। वैसे भी जिससे मोहब्बत होती है, जिससे प्यार होता है, उसके लिए धुन लग जाती है। उसे याद किए बिना या कोई भी कर्म करेंगे उसे भूल नहीं सकते। तो आज बाबा ने हमें इस बात की प्रेरणा दी है कि अगर हमें अपनी याद को शक्तिशाली बनाना है तो हमें निरंतर करना है, उसको लिंक जुटा रहे। अगर बहुत समय से हम कोई काम ना करें और फिर उसको करने चले तो मेहनत ज़्यादा लगती ही है। और अगर कोई कर्म हम रोज़ करते हैं तो उसको करते रहने के लिए हमें मेहनत नहीं लगती।
इसलिए हम लिंक तोड़े ही ना जो दोबारा जोड़ने की मेहनत लगे, फिर कहीं ना कहीं उदासीनता आ जाएगी, कहीं ना कहीं अलबेले हो जाएंगे या कहीं ना कहीं मन भारी हो जाएगा, वो संतोष, वो खुशी, वो हल्कापन नहीं मिलेगा। इसलिए निरंतर इस ज्ञान और योग के मार्ग पर संपूर्णता की ओर आगे बढ़ने के लिए बहुत ज़रूरी है कि याद का ये लिंक हमेशा जुटा रहे। ओम शांति।